Nepal के विमान के दुर्घटनाग्रस्त होने के बाद कोई जीवित नहीं मिला, जिसमें भारतीय नागरिक भी शामिल थे। यति एयरलाइंस का एक यात्री विमान Nepal के Pokhara में नए खुले हवाई अड्डे पर उतरते समय नदी की खाई में गिर गया। विमान में सवार पांच भारतीयों समेत सभी लोगों के मारे जाने की आशंका है। दो इंजन वाला टर्बोप्रॉप एटीआर बहत्तर विमान Nepal की राजधानी काठमांडू से Pokhara जाते समय रास्ते में दुर्घटनाग्रस्त हो गया। नेपाली अधिकारियों ने एक विशेष आयोग को दुर्घटना के कारणों की जांच करने का काम सौंपा है। 45 दिनों में रिपोर्ट आने की उम्मीद है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने Nepal विमान दुर्घटना के शोक संतप्त परिवारों के लिए दुख व्यक्त किया और प्रार्थना की। और पीएम मोदी ने ट्वीट किया, Nepal में दुखद हवाई दुर्घटना से बहुत दुख हुआ, जिसमें भारतीय नागरिकों सहित सभी लोगों की जान चली गई है। दुख की इस घड़ी में मेरी प्रार्थनाएं शोक संतप्त परिवारों के साथ हैं। विदेश मंत्री एस जयशंकर ने भी घटना पर दुख जताया और पीड़ितों के प्रति संवेदना व्यक्त की। उन्होंने ट्वीट किया, Nepal के Pokhara में विमान दुर्घटना के बारे में सुनकर गहरा दुख हुआ। हमारी संवेदनाएं प्रभावित परिवारों के साथ हैं। Nepal सेना के प्रवक्ता कृष्ण प्रसाद भंडारी ने कहा, हमने दुर्घटना स्थल से किसी को जीवित नहीं निकाल पाए हैं। विमान हादसे के बाद Nepal के प्रधानमंत्री पुष्प कमल दहल ने तुरंत मंत्रिपरिषद की आपात बैठक बुलाई है। रविवार को पहले जारी एक बयान में Nepal के नागरिक उड्डयन प्राधिकरण ने कहा कि उड़ान के समय जितने भी यात्री थे, जिनमें पांच भारतीय, चार रूसी और एक आयरिश नागरिक भी शामिल थे।